नमस्कार, evening news में आपका स्वागत है। आइए दिन भर के मुख्य खबर पर नजर डालते हैं। पीएम किसान योजना के तहत किसानों के खाते में चार हजार आएंगे। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत अब किसानों के खाते में चार हजार रुपये आएंगे। बता दें, किसान सम्मान निधि योजना के तहत यदि पिछली किस्त नहीं मिली है तो परेशान होने की जरूरत नहीं है, आपकी अटकी हुई किस्त जारी हो सकती है। इसके लिए आपको सिर्फ आसान तरीका अपनाना होगा। वहीं जो किसान इस योजना से नहीं जुड़े हैं वे रजिस्ट्रेशन कराकर सीधे चार हज़ार रुपये का लाभ उठा सकते हैं। बता दें, पीएम किसान योजना के तहत किसानों के खाते में सालाना छः हज़ार रुपये सरकार ट्रांसफर करती है। वही यह रकम दो दो हज़ार रुपये के तीन किस्तों में ट्रांसफ़र की जाती है। योजना के तहत अगर किसी किसान की किस्त अटक जाती है तो अगली किस्त के साथ पिछली किस्त का पैसा मिल जाता है। इसके लिए आपको अपने आवेदन में दर्ज गलतियों को ठीक करना होगा। जेपीएससी एग्जाम कल, सर्दी खांसी वाले अभ्यर्थियों के लिए विशेष कक्ष। झारखंड लोक सेवा आयोग यानी जेपीएससी की प्रारंभिक परीक्षा रविवार को होगी। बता दें, इसके लिए पूर्वी सिंहभूम जिला में एक सौ एक परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं। घाटशिला अनुमंडल में ग्यारह तथा अन्य सभी केंद्र धालभूम अनुमंडल में बनाए गए हैं। इसके लिए परीक्षार्थियों का आना भी जमशेदपुर में प्रारंभ हो गया है। बता दें, सारे होटल बुक हो चुके हैं, सारी प्रशासनिक तैयारियां भी हो चुकी है। प्रशासन की ओर से इस परीक्षा को कदाचार मुक्त बनाने के लिए पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। वहीं परीक्षा कोविड नाइन्टीन के नियमों का पालन करते हुए होगी। इस कारण केंद्रों को उसी अनुरूप तैयार किया गया है। सर्दी खांसी वाले अभ्यर्थियों के लिए परीक्षा केंद्र में एक विशेष कक्ष बनाया गया है। राज्यपाल ने सोहराई व कोहबर चित्रकला पर विशेष लिफाफा किया जारी। झारखंड के राज्यपाल रमेश बैस ने शुक्रवार को रांची स्थित राजभवन में डाक विभाग द्वारा सोहराई एवं कोहबर चित्रकला पर जारी एक विशेष लिफाफा का लोकार्पण किया। इस अवसर पर राज्यपाल के अपर मुख्य सचिव शैलेश कुमार सिंह, मुख्य डाक महाअध्यक्ष झारखंड जलेश्वर उपस्थित थे। बता दें, सोहराई व कोहबर कला झारखंड की दो मुख्य लोक कला है। यह दोनों चित्रकला मानव सभ्यता के विकास को दर्शाता है। लातेहार में कर्मा डाली विसर्जित करने गई सात युवतियों की डूबने से मौत। झारखंड के लातेहार जिले में आज दर्दनाक हादसा हुआ है। बता दें, लातेहार जिले के बालूमाथ थाना क्षेत्र अंतर्गत बुकरू ग्राम के मननडीह टोले में शनिवार को करम डाली के विसर्जन के दौरान तालाब में गहरे पानी में डूबने से सात बच्चियों की मौत हो गई है। उधर घटना की जानकारी मिलने पर बड़ी संख्या में ग्रामीण और पुलिस के पदाधिकारी घटनास्थल पर पहुंचे हैं। मामले की जानकारी मिलने पर पूरे जिले में शोक की लहर दौड़ गई है।
झारखंड में एसएचजी महिलाओं को बीमा से जोड़ने की पहल, केंद्र ने सराहा। ग्रामीण विकास मंत्रालय द्वारा झारखंड में चलाए जा रहे बीमा कराए अभियान की प्रशंसा के बाद राज्य सरकार ने इस अभियान को सात अक्टूबर तक बढ़ा दिया है। बता दें, इस अभियान का उद्देश्य सुरक्षित भविष्य सुखी परिवार के तहत राज्य के ग्रामीण परिवारों के सामाजिक सुरक्षा देना है। पिछले दिनों केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्रालय ने Jharkhand state livelihood promotion society द्वारा स्वयं सहायता समूह के बीच केंद्र प्रायोजित सामाजिक सुरक्षा कल्याण योजना का विस्तार करने के लिए योजनाओं की योजना बनाने, कार्यान्वयन के किए गए प्रयासों की सराहना भी की है। रूपा तिर्की मौत मामला। झारखंड के साहिबगंज में महिला थाना प्रभारी रूपा तिर्की की मौत की गुत्थी सुलझाने में सीबीआई की टीम जुटी हुई है। बता दें, इसी क्रम में शनिवार को सीबीआई की टीम सुबह करीब नौ बजे रूपा तिर्की के रांची के रातू स्थित घर पर पहुँची और रूपा की मां व बहन से अकेले में पूछताछ की। आपको बता दें कि इससे पहले भी सीबीआई की टीम कई पुलिस अफसरों से इस मामले में पूछताछ कर चुकी है। सीबीआई की टीम शनिवार को सुबह करीब नौ बजे रूपा तिर्की के रांची के रातू प्रखंड स्थित घर पहुंची। झारखंड के सरकारी स्कूलों में जनजातीय एवं क्षेत्रीय भाषा की पढ़ाई शुरू करने की तैयारी। झारखंड की हेमंत सोरेन सरकार सरकारी स्कूलों में जनजातीय एवं क्षेत्रीय भाषा में पढ़ाई शुरू करने की तैयारी में जुटी है। बता दें, इसके लिए सभी जिलों से जनजातीय और क्षेत्रीय भाषा की पढ़ाई करने वाले विद्यार्थियों की जानकारी मांगी गई है ताकि उसके अनुसार शिक्षकों की नियुक्ति की जा सके। आपको बता दें कि सरकार जनजातीय और क्षेत्रीय भाषा के विशेषज्ञ शिक्षकों की भी नियुक्ति करेगी। झारखंड में सरकारी स्कूलों में जनजातीय और क्षेत्रीय भाषा की पढ़ाई शुरू होगी। किसी एक जनजातीय या क्षेत्रीय भाषा पढ़ने वाले पचास फीसदी से ज़्यादा बच्चे होंगे, वहां इससे संबंधित पढ़ाई शुरू होगी। चतरा में नाइट गार्ड को बंधक बनाकर पावर ग्रिड से डेढ़ करोड़ के सामान की लूट। झारखंड के चतरा जिले के सिमरिया प्रखंड के सिकरी गांव में बन रहे पावर ग्रिड में गुरुवार की देर रात चोरों ने रात्रि प्रहरियों को बंधक बनाकर करीब डेढ़ करोड़ के सामान की चोरी कर ली है। बता दें, इस बाबत फ्लोर मोरेन लिमिटेड कंपनी के senior project manager Ravi Prakash Singh के बयान पर सिमरिया थाना में प्राथमिकी दर्ज की गई है। थाना प्रभारी अविनाश कुमार ने मामले की तहकीकात शुरू कर दी है। हथियार के साथ नक्सली गिरफ्तार। सीआरपीएफ 22 बटालियन और हजारीबाग पुलिस की संयुक्त छापेमारी में उग्रवादी संगठन जेपीसी के एक सक्रिय सदस्य राजेश गांझू को गिरफ्तार किया गया है। बता दें, उसके पास से 315 बोर की राइफल और 9 कारतूस बरामद किए गए हैं। जानकारी के मुताबिक चरही थाना क्षेत्र के बहेरा तालाब के समीप राजेश को गिरफ्तार किया गया। तलाशी अभियान के दौरान एक खंडहरनुमा इमारत से हथियार बरामद किया गया है। हथियार को जमीन के नीचे छिपाया गया था। बताया जाता है कि राजेश संगठन के लिए लेवी वसूलने का काम करता था।
आम नागरिकों को विधिक सेवाएं प्रदान करने के लिए विशेष अभियान शुरू। झारखंड राज्य विधिक सेवा प्राधिकार रांची के संरक्षण में जिला विधिक सेवा प्राधिकार रांची द्वारा नागरिकों को विधिक सेवाएं प्रदान करने के लिए विशेष अभियान का आयोजन किया गया है। बता दें, रांची जिला के सभी प्रखंड एवं अनुमंडल में आयोजित विशेष अभियान के अंतर्गत विभिन्न विभागों की लाभकारी योजनाओं की सहायता राशि लाभुकों में वितरित की जाएगी। जिला विधिक सेवा प्राधिकार रांची की ओर से विशेष अभियान की शुरुआत शुक्रवार से हो गई है। कच्चे माल पर टैक्स में छूट दे सरकार। लगातार बढ़ती महंगाई ने लोगों के घर के साथ साथ बाजार का भी बजट बिगाड़ दिया है। बता दें, कोरोना संक्रमण के कारण धीमी पड़ी बाजार की रफ्तार रेस लगाती उससे पहले पेट्रोल डीजल के दाम में आग लग गई। बता दें, माल भाड़ा बढ़ने से प्रोडक्शन कास्ट में वृद्धि हुई है। व्यापारियों को जीएसटी काउंसिल की बैठक से भी उम्मीद थी कि पेट्रोल डीजल के दाम घटेंगे, मगर ऐसा नहीं हुआ। बता दें, उद्योगपतियों का कहना है कि सरकार केवल सस्ता कर्ज उपलब्ध कराकर इस कठिन स्थिति से उद्योग को नहीं निकाल सकती। इसके लिए अब कीमतों पर नियंत्रण या टैक्स रिलैक्सेशन के बारे में विचार करना होगा। कीमतों में बढ़ोतरी से लघु और मध्य उद्योग सबसे ज़्यादा प्रभावित हुए हैं। झारखंड में आरजेडी को मजबूत करने की तैयारी। बिहार विधानसभा में विपक्ष के नेता और आरजेडी के कार्यकारी अध्यक्ष तेजस्वी यादव झारखंड में पार्टी को मजबूत करने दो दिवसीय दौरे पर आज रांची पहुंचने वाले हैं। बता दें, तेजस्वी यादव के इस दौर का मुख्य उद्देश्य पार्टी को जमीनी स्तर पर मजबूत करना बताया जा रहा है। जानकारी के मुताबिक तेजस्वी यादव दोपहर साढ़े तीन बजे पटना से फ्लाइट से रांची स्थित बिरसा मुंडा एयरपोर्ट पहुंचेंगे, जहां आरजेडी कार्यकर्ताओं द्वारा उनका स्वागत किया जाएगा। वहीं उन्नीस सितंबर को तेजस्वी सुबह ग्यारह बजे से कार्निवाला हॉल में झारखंड के सभी 24 जिलों से आए कार्यकर्ताओं के सम्मेलन को संबोधित करेंगे। इस सम्मेलन के बाद वे पटना के लिए रवाना हो जाएंगे। कर्मा सिर्फ त्यौहार नहीं बल्कि यह कई संदेश भी देता है। झारखंड के सीएम हेमंत सोरेन ने शुक्रवार को प्रकृति के त्यौहार कर्मा पर जनता को शुभकामनाएं देते हुए कहा कि कर्मा प्रकृति से मानव जीवन के गहरे जुड़ाव का त्यौहार है। यहाँ आदिवासी छात्रावास परिसर में प्रकृति पर्व कर्मा के मौके पर आयोजित कार्यक्रम में सोरेन ने बताया कि कर्मा त्यौहार अपनी समृद्धि, परंपरा, सभ्यता तथा संस्कृति को अक्षुण्ण रखने का प्रतीक है। साथ ही सोरेन ने कहा, हम इस त्यौहार के जरिए अपनी सभ्यता तथा संस्कृति को और मजबूत बनाने का संकल्प ले। झारखंड में होने वाले नगर निकाय और पंचायत चुनाव में बीजेपी बढ़ाएगी महिलाओं की भागीदारी। झारखंड में होने वाले पंचायत और नगर निकायों के चुनाव में बीजेपी महिलाओं की भागीदारी बढ़ाएगी। बता दें, ग्रास रूट लेवल पर काम कर रही महिला कार्यकर्ताओं को चुनाव में पार्टी समर्थन देगी।
खासकर संथाल परगना, कोल्हान और आदिवासी बहुल पंचायतों में महिला समर्थित उम्मीदवारों उतारे जाएंगे। बता दें, राज्य के ग्रामीण इलाकों में संगठन को मजबूत करने के लिए अब पार्टी पंचायत और निकाय चुनाव के बहाने गांवों का रुख करेगी। बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने इसके संकेत दिए हैं। फरवरी के बाद अब तक नहीं हुई रोजगार गारंटी परिषद की बैठक। ग्रामीण विकास विभाग के द्वारा राज्य से पलायन रोकने पर जोर दिया जा रहा है। बता दें, लोगों को राज्य में ही मनरेगा योजना के तहत रोजगार उपलब्ध कराने की बात कही जा रही है। सरकार दावा कर रही है कि कोरोना काल में वापस आए लोगों को मनरेगा के जरिए सबल बनाया जा रहा है। बता दें कि चार साल के बाद उन्नीस फरवरी 2021 में रोजगार गारंटी परिषद की बैठक हुई थी। बैठक में सीएम हेमंत सोरेन ने कहा था कि राज्य में मनरेगा योजना के प्रभावी संचालन के लिए कार्यशैली में बदलाव लाए जाएंगे। निर्धारित समय पर झारखंड राज्य रोजगार गारंटी परिषद की बैठक आयोजित हो। रोजगार सृजन के लिए कई महत्वाकांक्षी योजनाएं चलाई जा रही है। इन योजनाओं से लाभुकों के जीवन स्तर पर क्या बदलाव हो रहा है, इसकी समीक्षा करें। शनिवार से बाबा धाम खुल गया है और अब आम श्रद्धालु भी बाबा का दर्शन कर सकेंगे। बता दें, देवघर जिले के डीसी मंजूनाथ भजंत्री की तरफ से जानकारी दी गई है कि ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन के जरिए श्रद्धालु अपनी बुकिंग कर सकेंगे और कोविड के नियमों का पालन करते हुए बाबा धाम का दर्शन कर पाएंगे। उन्होंने बताया कि दर्शन के इच्छुक श्रद्धालुओं के लिए वेबसाइट लिंक जारी किया गया है, जो W W W dot Jharkhand Darshan dot N I C dot in पर जाकर दर्शन और पूजा के लिए बुकिंग करवा सकेंगे। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाएं, साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों से शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.